Zoom, इसको तेखो Katrina Turquette, क्या आप जानते हैं Bollywood की इस नई अक्ट्रिस को? Well, यही तो है वो हसीना जो Bollywood की हर अक्ट्रिस को दे सकती है जम्प कर competition जी हाँ, Katrina Kev की look-alikes तो कहीं आई है इस industry में लेकिन अब Katrina का नाम शेय करने वाली ये Katrina Turquette कौन सी नई होटी है? आईए देखते हैं Katrina Kev, सिर्फ नाम ही काफी है लेकिन Katrina Turquette क्या कभी सुना है आपने ये नाम? नहीं ना, कौन है ये? किसका है ये नाम? क्या आप जानते हैं? चलिए हम आपको बताते हैं गरसल Katrina Turquette कोई और नहीं बल्कि बॉलिवुट की बावी Katrina Kev की है अरे चोंकिये मत क्यूंकि यही सच है और इसका खुलासा किया है Katrina को बॉलिवुट में ब्रेक देने वाली आईशा श्रॉक ने एक अकबार को दिये इंटर्व्यू में आईशा ने कहा है कि जब उन्होंने Katrina को फिल्म बॉम से लाउंच किया था तब Katrina का रियल पासपोर्ट नेम Katrina Turquette था लेकिन बॉलिवुट में फेमस होने के लिए चाहिए था एक ऐसा नाम जो इंडियन आउडियन्स को अपील कर पाए और इसी वज़ा से बॉम के मेकर्ज ने Katrina Turquette का नाम रख दिया Katrina Kev और अब Katrina Kev बन गई है बॉलिवुट की टॉप अक्ट्रिस वहीं Katrina के अलावा बॉलिवुट में नाम बदलने का ट्रेंड और भी कई अक्ट्रिसस फॉलो कर दिया हैं ऐसी ही एक अक्ट्रिस है सेक्सी शरलिन चोपड़ा जिनका असली नाम था मोना चोपड़ा लेकिन इस ग्लामर इंडस्ट्री में अपनी अलग पहचान बनाने के लिए उन्होंने अपना नाम रख लिया शरलिन चोपड़ा शरलिन की ही तरह महिमा चोपड़ी का नाम भी इस ग्लामर इंडस्ट्री की ही देन है महिमा का असली नाम था रितू लेकिन बॉलिवुड में के नाम इतना कॉमन था कि परदेश से उन्हें लॉंच करने वाले डिरेक्टर सुभाष खही ने उनका नाम रख दिया महिमा चोधरी इनके अलावा सेक्सी बॉमशल मलिका शिरावत का किस्सा तो काफी फेमस रहा है हर्याना की रहने वाली मलिका ने भी इंडस्ट्री में अलग इमेज बनाने के लिए ही अपना नाम रीमा लामा से बदल कर मलिका शिरावत रख लिया वही नाम बदलने की इस लिस्ट में लेटिस्ट एंट्री है राम गोपाल वर्मा की फेवरिट आक्ट्रिस निशा कोठारी की जिनका अब नाम हो गया है प्रियांका कोठारी वैसे गौर करने वाली बात है कि इस तरह से नाम कमाने के लिए नाम बदलने की लिबर्टी सिर्फ उन्हीं आक्टर्स के पास होती है जो बॉलिवुड में बिना किसी फामिली कनेक्शन के लेते हैं एंट्री क्योंकि स्टार केट्स के नाम तो पहले ही रहते हैं हाइप में वैसे ये बात तो साफ है कि बॉलिवुड का सफर शुरू होता है नाम से सुरूची मातपुरकर, जूम, मुंबई